नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं दूंगा आपके कुछ सवालों के जवाब। तो शुरू करते हैं ये कार्यक्रम और लेते हैं एक एक करके कुछ सवाल। पहला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है श्रीधर जी ने। श्रीधर ने बताया कि वो हैं बेंगलोर के रहने वाले और आ, आपने कहा है कि आप पिछले दो साल से आ, मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हैं और सभी वीडियोस देखते हैं और आप कुछ मुझसे सलाह चाहते हैं। तो आपने बताया कि आपके दो डॉटर्स हैं, थर्टी थाउजेंड पर मंथ आप इन्वेस्ट करते हैं उनकी education और मैरिज के प्लानिंग के लिए, और तीन साल और सात साल की हैं आपकी बेटियां। investment है आपका S B I Magnum children investment plan, यानी कि S B I Magnum children's benefit fund investment plan इसका नाम है। इसमें fifteen thousand, S B I contra fund में सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और S B I small cap fund में सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो कुल मिला के मतलब आपका थर्टी थाउजेंड पर मंथ इन्वेस्ट हो रहा है और थ्री लाख रुपीज़ का लमसम भी आपके पास में अमाउंट इकट्ठा हो गया। उसके अलावा fifty thousand per year per annum आप सुकन्या समृद्धि योजना में भी इन्वेस्ट करते हैं। टारगेट है आपका ढाई crore, two and half crore ten to twelve years में। और आप जानना चाहते हैं कि आपका एलोकेशन कैसा है और आपकी रिटायरमेंट प्लानिंग आपने अलग से की हुई है, ये अच्छी बात है। लेकिन मैं कोई बात बताऊंगा, पहली बात आपने तीन स्कीम ली है और तीनों की तीनों एसबीआई की, ये मेरे हिसाब से अच्छी बात नहीं है। अलग अलग फंड हाउसेस में आपको अपना पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाई करना चाहिए, ये अच्छा है। दूसरी बात, S B I Magnum children's benefit fund investment plan जो है ये बेसिकली ऐसा फंड है जहां पर minimum 65 percent and up to 100 percent allocation equity में होता है या हो सकता है, और अप टू 35 परसेंट एलोकेशन यहाँ पर डेट में भी हो सकता है। तो एक तरह से समझ लीजिए जैसे कि अग्रेसिव हाइब्रिड फंड होता है उस तरह का पोर्टफोलियो इसका हो सकता है। हालांकि ये, ये एक सॉल्यूशन ओरिएंटेड फंड है, लेकिन यहाँ पर आप डेट एलोकेशन भी देख सकते हैं। हालांकि इस वक्त पर यदि देखा जाए पोर्टफोलियो तो यहाँ पर मेजर एलोकेशन जो है वो इक्विटी में है, डेट में यहाँ पर ना के बराबर एलोकेशन है। एसबीआई कॉन्ट्रा फंड जो है ये एक अलग तरह का फंड है जो कि कॉन्ट्रा रेन कॉल्स लेता है, यानी कि ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट किया जाता है जहां पर वैल्यूएशन अट्रैक्टिव हो और जिन स्टॉक्स पर सबका ध्यान ना जा रहा हो लेकिन फ्यूचर में अच्छे रिटर्न्स की वहां पर उम्मीद हो, ऐसे स्टॉक्स में ये फंड इन्वेस्ट करता है। और S B I small cap fund तो खैर स्मॉल कैप फंड है, लेकिन इसका एलोकेशन मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स में है इस वक्त पर। अब जैसे मैंने कहा कि एक बात तो यह है कि आपको पूरा पैसा एक ही फंड हाउस में लगाने की बजाय अलग-अलग में करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि पहले किसी भी इन्वेस्टर को large cap, mid cap, small cap इस तरह से आ, अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना चाहिए और उसके बाद ये जो थीमेटिक फंड्स हैं, जैसे ये कॉन्ट्रा रेन कॉल्स वाला ये कॉन्ट्रा फंड है, इसमें बाद में आना चाहिए। बट एनीवे फंड अच्छा है। आ, मेरी राय एक होगी कि आप अपने पोर्टफोलियो में एक लार्ज कैप फंड को ऐड कर लें और लार्ज कैप में आप एक पैसिव फंड लें और ऐसे में Nifty fifty equal weight index fund मेरे हिसाब से अच्छा रहेगा। आप Aditya Birla Sun Life Nifty fifty equal weight index या ICICI Prudential Nifty fifty equal weight index fund किसी में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। और जहाँ तक आपके टारगेट का सवाल है, आपने two point five zero C R का टारगेट सेट किया है, यानी कि आपका जो गोल है वो two point five zero C R accumulate करने का है। लेकिन यदि थ्री लाख का जो आपका अभी पोर्टफोलियो है और थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की एस I P है, यदि मैं ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर कैलकुलेट करूं तो ट्वेल्व ईयर्स में अराउंड वन सी आर इकट्ठा हो पाएगा। और जहां तक सुकन्या समृद्धि योजना की बात है, आप fifty thousand rupees per annum हर साल यानी कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट कर रहे हैं। और यदि मैं एट परसेंट के एवरेज रिटर्न पर कैलकुलेट करूं, क्योंकि फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट कम होने की संभावना है, तो यदि मैं एट परसेंट भी मानकर चलूँ तो करीब टेन लाख रुपीज़ आप एक्युमुलेट कर पाएंगे यहाँ पर। तो कुल मिलाकर आपका जो Mutual Fund में investment है और आपका सुकन्या समृद्धि योजना में है, इससे two point five zero C R इकट्ठा होना मुश्किल लगता है। लेकिन यदि आप समय समय पर अपने investment को बढ़ाते रहें और यदि आप स्टेप अप कर लें तो फिर ये आसान हो जाएगा। तो आप बस अपने investment अमाउंट को बढ़ाते रहें और एक लार्ज कैप फंड मैंने आपको सजेस्ट किया है उसे आप ऐड कर सकते हैं ताकि आप अपना जो गोल है उसे अचीव कर सकें। All the best to you. और बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल। और ये सवाल जिन्होंने पूछा है उन्होंने अपना नाम नहीं बताया। आपके चैनल का नाम है सिविल इरिगेशन डिपार्टमेंट और आपने बताया है कि आप ten thousand rupees per month invest करते हैं। S B I small cap fund में two thousand, S B I contra fund में one thousand, S B I large mid cap fund में one thousand, S B I Magnum mid cap fund में one thousand, S B I technology fund में वन थाउजेंड। आपने बहुत ज़्यादा पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर लिया है, ओवर डाइवर्सिफिकेशन है। और एक ही फंड हाउस की आपके पास में फाइव schemes हैं। Nippon India small cap fund में one thousand, Parag Parikh flexi cap fund में one thousand, H D F C mid cap fund में one thousand, Nippon India multi cap fund में वन थाउजेंड। और आप जानना चाहते हैं कि आपका पोर्टफोलियो कैसा है तो मैं बता दूं कि आपको थोड़े बदलाव करने चाहिए पोर्टफोलियो में। एक तो एक ही फंड हाउस की बहुत सारी schemes हैं आपके पोर्टफोलियो में, और दूसरा स्मॉल कैप में देखें तो आपके पास निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप है और साथ में S B I small cap है, तो थ्री थाउजेंड रुपीज़ यानी कि टेन थाउजेंड में से थर्टी परसेंट investment आपका जो है वो जा रहा है स्मॉल कैप में, तो वो ज़्यादा है। हालांकि स्मॉल कैप ने पहले बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन अब वैल्यूएशन काफ़ी एक्सपेंसिव हो गई हैं, तो शायद थोड़े टाइम के लिए स्मॉल कैप में आपको अच्छे रिटर्न्स ना दिखाई दें। बेहतर होगा इस वक्त पर आपका investment लार्ज कैप में ज़्यादा हो और स्मॉल कैप में कम हो तो अच्छा रहेगा। फंड्स सारे अच्छे हैं, फंड्स में कोई कमी नहीं है, बट थोड़ा सा एलोकेशन की बात की जाए तो थोड़ा मुझे ऐसा लगता है कि आपने ज़्यादा कर लिया है स्मॉल कैप में।
क्योंकि और मल्टी कैप के जरिए भी आपका investment स्मॉल कैप में हो रहा है तो थोड़ा सा ज़्यादा है। दूसरी बात यह है कि मिड कैप में देखिए आपने S B I Magna mid cap भी लिया हुआ है, H D F C mid cap भी है और बाकी फंड्स के ज़रिए भी मिड कैप में आपका एलोकेशन है, तो थोड़ा सा एलोकेशन यहाँ भी ज़्यादा है और उस हिसाब से लार्ज कैप में थोड़ा कम हो जाएगा। लेकिन फंड सभी अच्छे हैं, बस यदि आप फंड थोड़े कम कर सकें तो ये बेहतर होगा। और लार्ज कैप में यदि आप एक large cap index fund add कर लें तो मेरे हिसाब से वो और भी अच्छा रहेगा। आप भी एक Nifty fifty equal weight index fund अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं। अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है मनीष जोशी जी ने। और मनीष जी आपने बताया कि आप उत्तराखंड के रहने वाले हैं और आपका एक करोड़ का टारगेट है, एक साल से आप एसआईपी कर रहे हैं। आपके पोर्टफोलियो में है Nippon India small cap fund जिसमें थ्री थाउजेंड की एसआईपी है, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप में two thousand, H D F C mid cap opportunities fund में two thousand, Motilal Oswal large and mid cap fund में two thousand, Axis small cap fund में टू थाउजेंड। तो आपका भी देखिए स्मॉल कैप में एक्सपोजर ज़्यादा है। पिछले एक साल में तो बहुत फ़ायदा हुआ आपको स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करके, लेकिन अब वैल्यूएशन एक्सपेंसिव हो गई है। इस वक्त पर स्मॉल कैप में कम होना चाहिए और फिर कुछ साल के बाद जब स्मॉल कैप की वैल्यूएशन अच्छी हो जाए तब आपको स्मॉल कैप में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो स्मॉल कैप में यदि आप एक्सपोजर इस वक्त कम करेंगे तो ये बेहतर होगा। दूसरी बात आपने बोला है कि आप इंडेक्स फंड लेना चाह रहे हैं, बिल्कुल आप इंडेक्स फंड लीजिए और इंडेक्स फंड में लार्ज कैप इंडेक्स फंड लें आप, ये बेहतर होगा। और क्योंकि लार्ज कैप का एक्सपोजर कम है आपके पोर्टफोलियो में, और लार्ज कैप में भी देखिए वैसे तो आपके पास निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स के भी ऑप्शंस हैं, बट मैं रेकमेंड करूंगा Nifty fifty equal weight index fund. फर्क क्या है, जब आप Nifty fifty equal weight index fund लेते हैं तो उसमें स्टॉक्स वही हैं जो कि निफ्टी फिफ्टी में हैं, लेकिन निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में किसी स्टॉक का एलोकेशन या उसकी वेटेज बहुत ज़्यादा हो सकता है और किसी स्टॉक का बहुत कम हो सकता है। जैसे कि यदि मैं बात करूं निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड की, तो निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में एच डी एफ सी बैंक जो है उसका एलोकेशन इलेवन परसेंट से अधिक है। वहीं रिलायंस इंडस्ट्री का जो वेटेज है वो टेन परसेंट से थोड़ा अधिक है। और कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जिनका वेटेज इंडेक्स में वन परसेंट से भी कम है। लेकिन यदि आप Nifty fifty equal weight index fund में जाते हैं तो सभी स्टॉक्स का वेटेज इस इंडेक्स में टू परसेंट टू थ्री परसेंट के बीच है, तो अराउंड टू परसेंट यहाँ पर आप कह सकते हैं। फ़ायदा यह है कि आपका रिस्क थोड़ा कम हो जाता है, क्योंकि मान लीजिए आपने निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट किया है और वहाँ पर एच डी एफ सी बैंक में जो एलोकेशन है, यानी कि एचडीएफसी बैंक का जो वेटेज है वो यदि इलेवन परसेंट से अधिक है और एचडीएफसी बैंक में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिखाई दे रही है तो फिर इसका फ़र्क आपके पोर्टफोलियो के रिटर्न्स पर पड़ेगा, फंड के रिटर्न पर पड़ेगा, या ऐसे कह सकते हैं कि आपका रिस्क भी यहाँ पर बढ़ जाता है। तो इसलिए मेरे हिसाब से इक्वल वेट इंडेक्स फंड जो है उसमें आपका रिस्क कम हो जाता है, क्योंकि एक सिंगल स्टॉक में आपका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा नहीं है। तो इसके लिए आ, आप Nifty fifty equal weight index fund consider कर सकते हैं। और यहाँ पर ICICI Prudential Nifty fifty equal weight index या SBI Nifty fifty equal weight index या फिर Aditya Birla Sun Life Nifty fifty equal weight index fund को कंसिडर कर सकते हैं। और आपने कहा है कि आप दो इंडेक्स फंड्स लेना चाहते हैं, मेरी राय यह है कि आप एक ही इंडेक्स फंड लें, क्योंकि मैं आपको एक लार्ज कैप इंडेक्स फंड लेने की सलाह दे रहा हूं। और यदि आप सेम कैटेगरी में दो इंडेक्स फंड्स लेंगे तो उनके रिटर्न्स भी ऑलमोस्ट सेम ही होंगे, तो कुछ फ़ायदा होगा नहीं। और मैं आपको मिड कैप या स्मॉल कैप इंडेक्स फंड्स लेने की राय नहीं दे रहा हूँ, तो लार्ज कैप में Nifty fifty equal weight index जितना भी पैसा है एक ही इंडेक्स फंड में आप पूरा इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेते अगला सवाल जो पूछा है राजेंद्र कारोडे जी ने, और आपने बताया कि आप 2010 से एसआईपी कर रहे हैं। बहुत बहुत बधाई आपको, काफ़ी लंबे टाइम से एसआईपी कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल इसका फ़ायदा मिला होगा। और H D F C flexi cap fund में 1000, H D F C top 100 fund में 1000। और आपने बताया है कि आप H D F C flexi cap fund में पहले थाउजेंड रुपीज़ कर रहे थे और 2015 से आपने फाइव थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट करना शुरू किया है, यानी कि फाइव थाउजेंड रुपीज़ और बढ़ा दिए हैं। और H D F C top hundred में भी ऐसा ही किया आपने कि पहले एक हज़ार रुपये थे, फिर तीन हज़ार बढ़ाए, फिर पाँच हज़ार बढ़ा दिए। तो आपके पास में दो फंड तो ये हो गए, एक H D F C flexi cap और एक H D F C top hundred fund. और आपके पोर्टफोलियो की वैल्यू जो है वो पैंतीस लाख रुपए है, क्योंकि आप लंबे समय से इन्वेस्ट कर रहे हैं तो स्वाभाविक है कि आपने अच्छी पूंजी जुटा ली है। और साथ में आपने कहा है कि 2022 से सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ की एसआईपी है। अभी अपनी स्कीम के नाम फिर से बताएं सारे, मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। Five thousand rupees H D F C flexi cap fund, five thousand H D F C top hundred fund, fifteen thousand S B I small cap fund, ten thousand quant small cap, ten thousand Nippon India small cap, five thousand S B I focus fund, five thousand Axis mid cap fund, two thousand five hundred Mirae Asset emerging blue chip और thousand rupees Aditya Birla Sun Life transportation and logistic fund. आप जानना चाहते हैं कि फंड्स कैसे हैं? देखिए मैं बता दूं आपको कि फंड्स अच्छे हैं, लेकिन आपका भी अगेन स्मॉल कैप में एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है। इसका आपको फ़ायदा भी मिला है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अब क्योंकि वैल्यूएशन एक्सपेंसिव है तो मेरे हिसाब से स्मॉल कैप में एक्सपोजर कम करना चाहिए, इस वक्त पर लार्ज कैप में बढ़ाना चाहिए और फिर वापस जब मार्केट की वैल्यूएशन थोड़ी ठीक हो जाए तब आप फिर से स्मॉल कैप में अपना investment बढ़ा सकते हैं। साथ ही Aditya Birla Sun Life transportation and logistic fund जो है ये एक थीमेटिक फंड है और इस फंड के बजाय यदि आप डाइवर्सिफाइड फंड्स में रहेंगे तो बेहतर है। वैसे भी फंड्स आपके पोर्टफोलियो में काफ़ी हैं। और आप जानना चाहते हैं कि 10 साल में कितना पैसा बन सकता है, क्योंकि आप 10 साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो यदि मैं कैलकुलेट करूँ 12 परसेंट के सी पर, तो जो 35 लाख रुपए आपके पास ऑलरेडी इकट्ठा हो चुके हैं और 60,000 की एसआईपी है, तो 10 इयर्स में around two crore forty three lakh rupees आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी रिटर्न्स इससे भी बेहतर हुए, यदि 12 परसेंट से अधिक हुए तो अधिक पूंजी भी आप जुटा पाएंगे। एक मेरी राय ज़रूर होगी कि 10 साल का वक्त एक लंबा वक्त है, तो आप समय समय पर अपने investment अमाउंट को बढ़ाते रहें ताकि आप और भी बड़ी पूंजी जुटा सकें। और ऐसा आपने पास्ट में भी किया है कि अपने investment को बढ़ाया है, तो मुझे उम्मीद है आगे भी बढ़ाएंगे। All the best to you. और अब लेते हैं आज आखिरी सवाल जो पूछा है सैम नियो ने। आपने बताया कि आपकी एज है 43 इयर्स की और आप कुछ फंड्स में एसआईपी कर रहे हैं। कौन से फंड्स है आपके पास में? Mirae asset emerging blue chip fund, जहां पर 2500 रुपीज़ की एसआईपी है। पिछले फोर एंड हाफ ईयर्स से आप वहां इन्वेस्ट कर रहे हैं और another five thousand rupees for last four month से आपने investment करना शुरू किया है, यानी कि स्कीम में कुल मिलाकर आपका हो गया है seven thousand five hundred rupees per month. और एडलवाइज फ्लेक्सी कैप फंड में इसमें पिछले फोर एंड हाफ ईयर से आप two thousand five hundred rupees invest कर रहे हैं। S B I small cap fund में four thousand five hundred, quant small cap fund में four thousand five hundred, Nippon India multi asset fund में two thousand five hundred, Tata technology fund में two thousand, Parag Parikh flexi cap fund में 2500। और आपने कहा है कि आप 15 इयर्स के लिए इस investment को कंटिन्यू करना चाहते हैं और 15 परसेंट से आप every year S I P amount को बढ़ाना भी चाहते हैं और ये investment है आपके रिटायरमेंट के लिए। आपके पोर्टफोलियो में फंड सभी अच्छे हैं। टाटा टेक्नोलॉजी फंड आपने कहा है, लेकिन मेरे हिसाब से ये आप टाटा डिजिटल इंडिया फंड की बात कर रहे हैं और इसमें भी आप इन्वेस्टेड रह सकते हैं। बाकी फंड्स तो सभी आपके डाइवर्सिफाइड फंड्स हैं, आप बिल्कुल बने रहिए। और एक फंड है Nippon India multi asset allocation fund, इसमें आप two thousand five hundred rupees invest कर रहे हैं, लेकिन आप इस फंड से निकल सकते हैं क्योंकि आपका नज़रिया है 15 साल का, तो बेहतर होगा कि आप वेल डाइवर्सिफाइड फंड में इन्वेस्ट करें। और आपके पास स्मॉल कैप काफ़ी है, आप एक काम करें, इस फंड से यदि आप निकलते हैं तो आप पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में अपना एलोकेशन बढ़ा लें, उसमें investment बढ़ा लें, ये अच्छा रहेगा। और बाकी फंड सभी अच्छे हैं, आप इनके साथ आगे बढ़ सकते हैं। अब आपने अभी तक कितना अमाउंट इन्वेस्ट कर लिया है ये जानना ज़रूरी है। आ, उसके बेसिस पर कैलकुलेट किया जा सकता है कि फ्यूचर में इस एसआईपी को लेकर आप कितना अमाउंट इकट्ठा कर पाएंगे। तो उसकी जानकारी आपने नहीं दी है कि अभी तक कितना अमाउंट इकट्ठा हो गया है। मेरी राय या मेरी सलाह आपको यह है कि आप दोबारा से कमेंट करके मुझे बताएं कि अभी तक कितना पैसा आप इकट्ठा कर चुके हैं। फिर मैं एक एवरेज सी के साथ में कैलकुलेट करके बताऊंगा कि आप कितना पैसा 15 इयर्स में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। साथ ही आपका टारगेट क्या है 15 इयर्स का, वो भी आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी फंड्स के बारे में मैंने आपको राय दे दी है कि फंड्स अच्छे हैं। सिर्फ Nippon India multi asset allocation fund से एसआईपी को बंद करके आप पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में अपने एसआईपी अमाउंट को बढ़ा लें। तो आज मैंने इस video में कुछ प्रश्नों के उत्तर देने की कोशिश की है और मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अगले video में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you.
Mutual fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।